नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, एक बार फिर आपका स्वागत है MGCI के यूट्यूब चैनल पर। आप जैसा कि जानते हैं कि बेसब्री से हमें इंतजार था कि CUET UG 2024 के फॉर्म कब भरे जाएंगे, तो इसके Online Application Form जो हैं ये एनटीए द्वारा बुला लिए गए हैं। ये आपके सामने मैं पब्लिक नोटिस एनटीए ने जारी किया है 27 फरवरी का, उसको रख रहा हूँ। इसके हिसाब से आप देखेंगे कि CUET 2024 UG के लिए Online Application Form भरे जाने हैं। अब ये जो एप्लीकेशन फॉर्म हम भरने वाले हैं, इससे रिलेटेड पूरा शेड्यूल क्या है वो आपके सामने मैं लेकर आ रहा हूँ। लेकिन यहाँ एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो मैं आपको पहले ही बता दूं कि एकेडमिक सीजन 2024-25 के लिए CUET UG 2024 की जो एग्ज़ाम है ये एग्ज़ाम हाइब्रिड मोड में होने वाली है। अब हाइब्रिड मोड क्या है, तो हाइब्रिड मोड में हम लोग देख रहे हैं कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट भी हो सकता है और पेन एंड पेपर से जो है इससे भी आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। दो तरह की आपको डिटेल यहाँ पर दी जा रही है, दो तरह से आप एग्ज़ाम यहाँ पर दे सकते हैं। आगे हम लोग देखते हैं कि किस तरह से एग्ज़ाम होने वाली है, इसका डिटेल शेड्यूल क्या है। तो आपके सामने देख रहे हैं online submission of application form. Application form 27 फरवरी से स्टार्ट होकर ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है ये 26 मार्च तक होने हैं। इसके बाद हम लोग देख रहे हैं last date of successfully transaction of fee, fee कब तक भर सकते हैं, तो 26 मार्च जो है इसकी लास्ट डेट है। फिर करेक्शन इन पर्टिकुलर्स, कोई अगर करेक्शन आता है तो 28 और 29 मार्च जो है ये करेक्शन के लिए रखा है। Announcement of the city of examination, examination की सिटी जो है ये 23 अप्रैल को अनाउंस की जाएगी। Download admit cards from the NTA website the second week of May, मई के सेकंड वीक में आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। डेट ऑफ एग्जामिनेशन अगर देखें तो बिटवीन 15 मई टू 31 मई, 15 मई से 31 मई के बीच में आपकी ये एग्जाम होना है। आपके सब्जेक्ट की एग्जाम कोई से भी दिन आ सकती है। Display of recorded response and answer key, तो ये बाद में आपको बताया जाएगा वेबसाइट के ऊपर। फिर हम लोग देखते हैं इसकी वेबसाइट कौन कौन सी है, तो W W W dot N T A dot A C dot in, इसके अलावा exams dot N T A dot A C dot in, ये वेबसाइट्स हैं। इनके थ्रू आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और आगे की सारी जानकारी भी ये दोनों वेबसाइट्स पर आएगी। Declaration of result on the N T A website, ये 30 जून 2024 कब रिजल्ट आने वाला है ये भी इन्होंने अभी से डिक्लेयर कर दिया है। लेकिन यहाँ पर एक बहुत खास बात है जो आपको ध्यान देना है, the dates may vary depending on the national election schedule. आप जानते ही हैं कि लोकसभा चुनाव आने वाला है, उसकी डेट के हिसाब से अगर उसके डेट इसकी डेट के साथ अगर आने वाली है तो आप देखोगे कि परीक्षा की डेट को आगे पीछे किया जा सकता है। अभी 99% इसी डेट पर एग्जाम होगी, बाकी चेंज भी हो सकता है। फिर हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं कि थोड़ा सा हमारे को डिटेल दिया हुआ है, इसमें हम लोग देखते हैं कि ये जो एग्ज़ाम होने वाली है इसमें हम लोग बात कर रहे हैं candidates Must carefully refers to the eligibility requirement of the program offered by various central universities and participating universities organization in this regard. हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं कि अलग-अलग यूनिवर्सिटी का अपना खुद का एक क्राइटेरिया है, उस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को आपको फुलफिल करना है, ये आपको ध्यान रखना है। वो यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करेगा, ना कि आप देखोगे CUET के ऊपर डिपेंड करेगा। फिर हम लोग क्या बात कर रहे हैं, the list of participating universities is dynamic. Candidates are advised to regularly visit NTA website www.nta.ac.in for the latest update regarding the examination and participating universities. मतलब इसमें यूनिवर्सिटीज़ की संख्या जो है अभी बढ़ सकती है, अभी बहुत कम यूनिवर्सिटीज़ को ऐड किया गया है, इसलिए आपको बार-बार जो है ये जो वेबसाइट है, हम लोग यहाँ एनटीए की वेबसाइट देख रहे हैं, इसको आपको बार-बार जाकर देखना है कि नई यूनिवर्सिटी ऐड हुई है क्या। अगर वो ऐड होती है तो आप भी उस यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट कर सकते हैं। The CUET UG 2024 will be conducted in 13 language. 13 language में होने वाली है। आपकी लैंग्वेज हिंदी है, इंग्लिश है, तो आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। बाकी लोकल लैंग्वेजेस भी यहाँ पर दी हुई है। फिर हम लोग यहाँ बात कर रहे हैं CUET UG 2024 is being offered in total 380 cities जो है इसमें ये एग्जाम होने वाली है। इसमें 26 आउट ऑफ इंडिया भी है, इसकी लिस्ट अभी आगे मैं आपको दिखाऊंगा। नेक्स्ट हम लोग बात कर रहे हैं for papers, schemes, timing, eligibility and other information candidates are requested to please check the information bulletin. बाकी सारी डिटेल के लिए आपको इंफॉर्मेशन बुलेटिन जो है CUET UG 2024 का ये चेक करना है और वो अवेलेबल है exams dot N T A dot A C dot in, ये जो वेबसाइट है इसके ऊपर। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि सब्जेक्ट और टेस्ट यहाँ पर टोटल दिए हैं 61। क्वेश्चन टू बी अटेम्प्ट, कितने क्वेश्चन हमारे को अटेम्प्ट करना है, तो आप यहाँ पर देख रहे हैं there are 33 languages and 27 subjects. Language के 33 सब्जेक्ट हैं और 27 सब्जेक्ट्स हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि ये डोमेन सब्जेक्ट है। इनमें आपको क्या करना है कि 40 questions to be attempt out of 50 in each language. Language में आपको 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है आउट ऑफ 50। फिर हम लोग यहाँ बात कर रहे हैं जनरल टेस्ट की अगर बात हो रही है तो जनरल टेस्ट के अंदर हम लोग देख रहे हैं 50 क्वेश्चन जो हैं ये आउट ऑफ 60 अटेम्प्ट करना है। बाकी लैंग्वेज हो चाहे आपके डोमेन सब्जेक्ट हो, 50 में से 40 क्वेश्चन करना रहेंगे। जनरल टेस्ट में आपको 60 में से 50 क्वेश्चन करना रहेगा। फिर यहाँ पर कुछ नोट दिए हुए हैं। From the above subject language the candidate can be choose a maximum of 6 subjects from all 3 sections. मतलब आप मैक्सिमम 6 सब्जेक्ट जो है यहाँ पर चूज कर सकते हैं। जैसे मान लो लैंग्वेज आप लेते हैं, जनरल टेस्ट लेते हैं, तो उसके साथ आप 4 डोमेन सब्जेक्ट ले सकते हैं, या 6 पूरे डोमेन सब्जेक्ट आप ले सकते हैं, या 2 लैंग्वेज के साथ एक जीटी और 3 डोमेन सब्जेक्ट आप ले सकते हैं। ये आपकी चॉइस है।
हम बोल रहे हैं 40 out of 50 question for all test paper and 50 out of 60 for general test. ये अभी हमने बात की थी, यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं। It is, it is advisable for candidates to select at least one language and the general test. ये जो लोग एग्रीकल्चर से, पीसीएम, पीसीबी से तैयारी नहीं कर रहे हैं और उन्हें ICAR, BHU के अलावा बहुत सारी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें जाना है, अदर सब्जेक्ट के स्टूडेंट हैं, तो उनको एनटीए ये एडवाइस करता है कि आपको एटलीस्ट वन लैंग्वेज और उसके साथ जनरल टेस्ट लेना चाहिए ताकि आप बहुत सारी जो हमारे देश की यूनिवर्सिटीज़ है उसमें पार्टिसिपेट कर सकें। नेक्स्ट हम लोग बात कर रहे हैं duration for all test papers would be 45 minutes except. ज़्यादातर सब्जेक्ट के लिए 45 मिनट्स मिलेंगे, लेकिन कुछ सब्जेक्ट हैं जैसे mathematics, applied mathematics, accountancy, physics, chemistry, economics, computer science, information या sorry informatics practices and general test which would be 60 minutes. मतलब ज़्यादातर आपको सब्जेक्ट को सॉल्व करने के लिए 45 मिनट्स मिलेंगे, लेकिन मैथ्स है, केमिस्ट्री, फिजिक्स ऐसे जो सब्जेक्ट है इनके लिए आपको 60 मिनट्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। The examination will be conducted on multiple days in 2 और 3 shifts depending on the number of candidates and subject choice. मतलब आपकी जो एग्जाम है अलग-अलग डेट में, एक दिन में अलग-अलग जो है 2 या 3 शिफ्ट में आपकी एग्जाम होगी, ये कितने कैंडिडेट है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। नेक्स्ट हम लोग बात कर रहे हैं इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस क्या है। Candidate can apply for CUET UG 2024 through the online mode only. आप ऑनलाइन फॉर्म जो है इसके भर सकते हैं, कोई ऑफलाइन मोड नहीं है। Only one application is to be submitted by candidate. एक कैंडिडेट के लिए आपको एक ही फॉर्म जो है एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, दो फॉर्म हमारे को नहीं भरना है। Candidate must strictly follow the instruction given in the information bulletin. Information bulletin के जो भी आप देख रहे हो इंस्ट्रक्शन है उनको कैंडिडेट्स को फॉलो करना है। Candidates must ensure that the email address and mobile number. Email address और मोबाइल नंबर में आपको खासी सावधानी रखना है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करते समय। ये या तो अपना खुद का हो या अपने पेरेंट्स का हो, ऐसा कि आपके इसके ऊपर कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन किया जा सके, क्योंकि सारी इंफॉर्मेशन एनटीए जो है या तो आपको मैसेज के थ्रू देगा या ईमेल के थ्रू देगा, इसलिए आपको बड़े ध्यान से सावधानी से मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी देना है और ईमेल आईडी का पासवर्ड भी आपको याद रखना है, इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। फिर हम लोग यहाँ पर कुछ उन्होंने दिया है, कोई प्रॉब्लम अगर आती है तो उन्होंने यहाँ पर कुछ कॉन्टैक्ट नंबर दिए हुए हैं, इस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या ईमेल कर सकते हैं। ठीक है, आगे हम लोग चलते हैं।
तो आप लोगों से मेरा अभी एक निवेदन है कि अभी आपको फॉर्म भरने में जल्दी नहीं करना है। अभी डिटेल फॉर्म भरने का मैं वीडियो आपके सामने लेकर आऊँगा। यूनिवर्सिटीज़ को अभी और जुड़ जाने दो, ICAR का नाम आ जाने दो। अभी ICAR का नाम इसमें नहीं दिख रहा है यूनिवर्सिटीज़ में, उसकी लिस्ट में नाम नहीं आ रहा है, वेबसाइट अपडेट हो रही है। उसके बाद आप फॉर्म भरेंगे और फॉर्म को किस तरह से भरना है इसका पूरा डिटेल वीडियो मैं आपके सामने लेकर आऊँगा। ऐसे विद्यार्थी जो 2024 में एग्जाम देना चाहते हैं, CUET, ICAR, BHU, उनके लिए क्रैश कोर्स स्टार्ट हो रहा है। इंग्लिश मीडियम की बैच जो है 15 मार्च 2024 से, हिंदी मीडियम के लिए भी आप देखोगे 15 मार्च 2024 से हमारी बैच जो है CUET की स्टार्ट हो रही है। और इस तरह से आप देखोगे कि पिछले दो वर्षों में MGCI ने 150 से अधिक छात्रों का चयन दिया है, जो कि पूरे भारत की अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में अभी स्टडी कर रहे हैं। आप भी ऐसा धमाकेदार परिणाम दे सकते हैं, इसलिए जल्दी से जल्दी आप MGCI परिवार के साथ जुड़ें तथा अपना और अपने परिवार का एग्रीकल्चर में जाने का, I A R I जैसी यूनिवर्सिटी में जाने का सपना पूरा कर सकते हैं। नए अपडेट के लिए MGCI के साथ जुड़े रहें। फॉर्म कैसे भरना है उसका डिटेल वीडियो लेकर मैं बहुत जल्दी आपके सामने हाजिर होऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।